Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को subscribe करिए। दोस्तों, मैं आपको आज ICICI Securities पे इसलिए एनालिसिस दे रहा हूं क्योंकि ICICI Securities में स्टॉक में यहाँ पे 25 EMA का रिजेक्शन है और साथ ही साथ प्रीवियस ब्रेकडाउन का भी रिजेक्शन है। अभी मैं आपको ब्रेकडाउन समझाता हूँ, आप उसको समझने की कोशिश करिए। कभी भी कौन से भी स्टॉक के अंदर एक हाई पॉइंट लगने के बाद स्टॉक अगर उस लेवल को ब्रेक करता है तो स्टॉक को ब्रेकआउट चाहिए। अगर स्टॉक इस तरीके से ब्रेकआउट नहीं देगा तो स्टॉक के अंदर क्या होगा पता है, उस ब्रेकडाउन लेवल का लेवल ब्रेक होगा। ब्रेकआउट नहीं देते हुए स्टॉक नीचे के तरफ आके उसी पॉइंट से फिर रिजेक्ट करेगा। तो ब्रेकडाउन लेवल का ब्रेकडाउन लेवल मिलेगा जिसके अंदर हम लोगों को सेलिंग आगे तक देखने को मिलेगी। सेम उसी तरीके से अगर आप यहाँ पे देखेंगे स्टॉक के अंदर यहाँ पे हमारा है ब्रेकडाउन, स्टॉक नीचे आया, ब्रेकडाउन लेवल को ब्रेक किया, स्टॉक को ब्रेकआउट देना चाहिए जो नहीं देते हुए 25 EMA को ब्रेक करके साथ ही साथ उसी ब्रेकडाउन लेवल का यहाँ पे रिटेस्ट में रिजेक्शन दिया। अब जो यहाँ पे रिजेक्शन दे रहा है तो मैट्रिक्स सीरीज हमारे पास कौन से लेवल पे होना चाहिए, माइनस टू हंड्रेड के नीचे होना चाहिए। यहाँ पे अगर आप मैट्रिक्स सीरीज देखेंगे माइनस वन सेवेंटी वन है, इसका मतलब सेलिंग अभी कंटिन्यू होने वाला है। जो minus two fifty, minus two thirty, minus two zero eight पे कहीं पर भी सेलर वीक होते हुए बायर एक्टिव हो सकते हैं। जब बायर एक्टिव होंगे तो जब तक आर एस आई फोर्टी लेवल से तो सपोर्ट लेगा या इन बिटवीन सोल्ड होके बाई होगा, पर बॉटम फिशिंग अगर स्टॉक होगा तो हम लोगों के पास क्या रहेगा, हम लोगों के पास सिंपल प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल का स्टॉक में जैसे मल्टीपल रिजेक्शंस के साथ स्ट्रॉन्गेस्ट रेसिस्टेंस जोन बना था यहाँ पे, उसका जो ब्रेकआउट लिया तो स्टॉक के अंदर अगर एंट्री बनेगा तो यहाँ पे बनेगा, या स्टॉक के अंदर और ब्रेकआउट लेवल इम्प्रॉपर नहीं, ये प्रॉपर है, ये इम्प्रॉपर स्ट्रॉन्गेस्ट रेसिस्टेंस जोन का ब्रेकआउट है तो स्टॉक में एंट्री बनेगा तो यहाँ पे बनेगा। इन बिटवीन कहीं पर भी स्टॉक ब्रेकआउट दे सकता है। तो अभी के लिए हम लोग यहाँ कहीं पर भी फ्रेश बाइंग नहीं देख सकते। क्यों नहीं देख सकते? ऑलरेडी 25 EMA का रिजेक्शन है, साथ ही साथ सेलिंग का जो MACD है वो जो न्यूट्रल पोजीशन पे जाना चाहिए। अगर इम्प्रॉपर भी अगर यहाँ पे बाइंग लेके जाना चाहता है तो यहाँ पे क्या होगा, बायर ट्रैप होगा दोस्तों। तो मैं आपको क्लियरली यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ कि ICICI Securities में अभी टाइम है एंट्री के लिए, तो बस वॉच लिस्ट लगा लो। 788 या 741 के इन बिटवीन दिख रहा है तो ही एंट्री करेंगे। जब एंट्री बनेगा दोस्तों मैं खुद वीडियो अपलोड करके आपको फ्रेश बाइंग बताऊंगा, पर अभी के लिए ICICI Securities में काम मत करिए, ये मेरा सजेशन है। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को subscribe कर लीजिए। Thank you for watching my video.